परिचय। क्या कोई मुझे बता सकता है कि गणितीय आगमन क्या है? सर, यह तथ्यों को सिद्ध करने का एक विशेष तरीका है। सही कहा, लेकिन किस प्रकार के तथ्य? गणितीय आगमन के प्रयोग द्वारा हम प्राकृत संख्याओं वाले कथनों को सिद्ध कर सकते हैं। बिल्कुल ठीक। क्या आप जानते हैं कि गणितीय आगमन गणित में बहुत महत्वपूर्ण टूल है? तो ठीक है, आज हम गणितीय आगमन के बारे में सीखेंगे। आइए देखें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। प्राकृत संख्याओं वाले कथनों को सिद्ध करना, प्राकृत संख्याओं वाली असमिका ज्ञात करना। प्रेरणा। गणितीय आगमन एक विशेष विधि है, जिसका प्रयोग प्राकृत संख्याओं के लिए कथनों को सिद्ध करने के लिए किया जाता है। आइए इसे अच्छी तरह से समझें। एक फीचरिंग क्लिप में हम पहले डोमिनो को धक्का देते हैं तो अगला स्वतः ही गिर जाता है और हम देखते हैं कि सभी डोमिनो गिर जाते हैं। ये आगमन दर्शाता है। एक आगमनिक समुच्चय एक समुच्चय कैपिटल X है, जिसमें ये गुण है कि प्रत्येक X अवयव है कैपिटल X का। X का उत्तरवर्ती X डैश भी कैपिटल X का एक अवयव है। आगमनिक समुच्चय का एक प्रमुख उदाहरण प्राकृत संख्याओं का समुच्चय है। प्राकृत संख्याओं के समुच्चय को कैपिटल N से निरूपित करते हैं। गणितीय आगमन का सिद्धांत। यदि P n एक कथन है जहां n अवयव है कैपिटल N का, इस प्रकार की मूल दिखाएं कि प्रथम कथन सत्य है, अर्थात n बराबर एक के लिए P एक सत्य है। आगमन चरण। यदि n बराबर k के लिए कथन सत्य है तो कथन n बराबर k प्लस एक के लिए भी सत्य है, अर्थात p k की सत्यता p k प्लस एक की सत्यता को इंगित करती है, जहां k धन पूर्णांक है। तब गणितीय आगमन के सिद्धांत के द्वारा कथन P n सत्य है, जहां सभी n कैपिटल N के अवयव हैं।
गणितीय आगमन के सिद्धांत को लागू करने के कार्यकारी नियम। चरण एक। दिखाएँ कि दिया गया कथन n बराबर एक के लिए सत्य है। चरण दो। कल्पना करें कि n बराबर k के लिए कथन सत्य है। चरण तीन। चरण दो में बनाई गई अभिधारणा का प्रयोग करते हुए दिखाएँ कि n बराबर k plus एक के लिए कथन सत्य है। चरण चार। ये गणितीय आगमन के सिद्धांत को पूरा करता है। निष्कर्ष निकालें कि दिया गया कथन ऐसे सभी n के लिए सत्य है जो कैपिटल N के अवयव हों। महत्वपूर्ण निष्कर्ष निम्नलिखित हैं। उदाहरण, गणितीय आगमन के सिद्धांत का प्रयोग करते हुए सिद्ध करें कि n की घात पाँच बटे पाँच प्लस n की घात तीन बटे तीन प्लस सात n बटे पंद्रह एक प्राकृत संख्या है, जहाँ सभी n कैपिटल N के अवयव हैं। हल, मान लें f of n बराबर n की घात पाँच बटे पाँच प्लस n की घात तीन बटे तीन प्लस सात n बटे पंद्रह n अवयव है कैपिटल N का। चरण एक, मान लें n बराबर एक, f of एक बराबर एक बटे पाँच प्लस एक बटे तीन प्लस सात बटे पंद्रह बराबर पंद्रह बटे पंद्रह बराबर एक n अवयव है कैपिटल N का। यह निष्कर्ष n बराबर एक के लिए सत्य है। चरण दो, मान लें निष्कर्ष n बराबर k के लिए सत्य होगा, इसलिए f of k बराबर k की घात पाँच बटे पाँच प्लस k की घात तीन बटे तीन प्लस सात k बटे पंद्रह अवयव है कैपिटल N का। इसे एक नाम दें।
चरण तीन। मान लें n बराबर k प्लस एक। इसलिए f of k plus एक बराबर k प्लस एक की घात पाँच बटे पाँच प्लस k प्लस एक की घात तीन बटे तीन प्लस सात गुणा k प्लस एक बटे पंद्रह। बराबर k की घात पाँच प्लस पाँच गुणा k की घात चार प्लस दस गुणा k की घात तीन प्लस दस गुणा k की घात दो प्लस पाँच के प्लस एक बटे पाँच प्लस के की घात तीन प्लस तीन गुणा के की घात दो प्लस तीन के प्लस एक बटे तीन प्लस सात के प्लस सात बटे पंद्रह। बराबर के की घात पाँच बटे पाँच प्लस के की घात तीन बटे तीन प्लस सात के बटे पंद्रह प्लस के की घात चार प्लस दो गुणा के की घात तीन प्लस तीन गुणा के की घात दो प्लस दो के प्लस एक अवयव है कैपिटल एन का। उपरोक्त समीकरण का पहला भाग n में है, दूसरा भाग n में है, क्योंकि k n का अवयव है। अतः n बराबर k प्लस एक के लिए निष्कर्ष सत्य है। चरण चार, गणितीय आगमन के सिद्धांत के द्वारा n की घात पाँच बटे पाँच प्लस n की घात तीन बटे तीन प्लस सात एन बटे पंद्रह अवयव है कैपिटल एन का। सभी n अवयव हैं कैपिटल एन के। यदि n कैपिटल एन का अवयव हो तो सिद्ध करें कि 10 की घात n प्लस तीन गुणा चार की घात n प्लस दो प्लस पाँच नौ से विभाज्य है। हल, मान लें f ऑफ़ n बराबर दस की घात n प्लस तीन गुणा चार की घात n प्लस दो प्लस पाँच n अवयव है कैपिटल एन का। चरण एक, मान लें n बराबर एक, f ऑफ़ एक बराबर दस की घात एक प्लस तीन गुणा चार की घात एक प्लस दो प्लस पाँच बराबर दस प्लस एक सौ बानवे प्लस पाँच बराबर दो सौ सात बराबर नौ गुणा तेईस। अतः f ऑफ़ एक नौ से विभाज्य है। ये निष्कर्ष n बराबर एक के लिए सत्य है।
चरण दो। मान लें निष्कर्ष n बराबर k के लिए सत्य होगा। अतः f of k बराबर दस की घात k plus तीन गुणा चार की घात k plus दो प्लस पाँच नौ से विभाज्य है। मान लें दस की घात k plus तीन गुणा चार की घात k plus दो प्लस पाँच बराबर नौ एम। इसे एक नाम दें। चरण तीन। मान लें n बराबर k plus एक। अतः f of k plus एक बराबर दस की घात k plus एक प्लस तीन गुणा चार की घात k plus एक प्लस दो प्लस पाँच बराबर दस गुणा दस गुणा k plus तीन गुणा चार की घात k plus तीन प्लस पाँच बराबर दस गुणा नौ एम माइनस तीन गुणा चार की घात k plus दो माइनस पाँच प्लस तीन गुणा चार की घात k plus तीन प्लस पाँच बराबर नब्बे एम माइनस तीस गुणे चार की घात के गुणा सोलह माइनस पचास प्लस तीन गुणा चार की घात के गुणा चौसठ प्लस पाँच बराबर नब्बे एम माइनस चार की घात के गुणा चार सौ अस्सी माइनस एक सौ बानवे माइनस पैंतालीस बराबर नौ गुणा दस एम माइनस बत्तीस गुणा चार की घात के माइनस पाँच। अतः f of के प्लस एक नौ विभाज्य है, अर्थात निष्कर्ष n बराबर k plus एक के लिए सत्य है। चरण चार, गणितीय आगमन के सिद्धांत द्वारा दस की घात n plus तीन गुणा चार की घात n plus दो प्लस पाँच नौ से विभाज्य है, जहाँ n अवयव है कैपिटल N का। सभी प्राकृत संख्याओं n के लिए सिद्ध करें कि तीन की घात n अधिक है दो की घात n से। हल, मान लें f of n बराबर तीन की घात n अधिक है दो की घात n से, n अवयव है कैपिटल N का। चरण एक, मान लें n बराबर एक, f of एक इस प्रकार की तीन की घात एक अधिक है दो की घात एक से बराबर तीन अधिक है दो से।
अतः f of एक सत्य है। चरण दो। मान लें निष्कर्ष n बराबर k के लिए सत्य है। अतः f of k इस प्रकार की तीन की घात k अधिक है दो की घात k से। चरण तीन। मान लें n बराबर k plus एक। अतः f of k plus एक इस प्रकार की तीन की घात k plus एक अधिक है दो की घात k plus एक से। F of k plus एक का बायां पक्ष बराबर तीन की घात k plus एक बराबर तीन की घात k गुणा तीन अधिक है दो की घात k गुणा दो से। अर्थात दो की घात k plus एक बराबर f of k plus एक का दायां पक्ष। अतः निष्कर्ष n बराबर k plus एक के लिए सत्य है। चरण चार। गणितीय आगमन के सिद्धांत के द्वारा तीन की घात n अधिक है दो की घात n से, जहाँ n अवयव है कैपिटल N का। क्या आप जानते हैं, आगमन शब्द का प्रयोग अंग्रेज़ गणितज्ञ जॉन वॉलिस द्वारा किया गया। गणितीय आगमन के सिद्धांत को फ्रांसीसी गणितज्ञ ब्लेस पास्कल ने विकसित किया। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। गणितीय आगमन एक विशेष विधि है, जिसका प्रयोग प्राकृत संख्याओं के लिए कथनों को सिद्ध करने के लिए किया जाता है। एक आगमनिक समुच्चय एक समुच्चय कैपिटल X है, जिसमें यह गुण है कि प्रत्येक x अवयव है कैपिटल X का। X का उत्तरवर्ती x डैश भी कैपिटल X का एक अवयव है। आगमनिक समुच्चय का एक प्रमुख उदाहरण प्राकृत संख्याओं का समुच्चय है। प्राकृत संख्याओं के समुच्चय को कैपिटल N से निरूपित करते हैं। गणितीय आगमन का सिद्धांत। यदि P n एक कथन है जहाँ n अवयव है कैपिटल N का, इस प्रकार की मूल दिखाएँ कि प्रथम कथन सत्य है, अर्थात n बराबर एक के लिए P एक सत्य है। आगमन चरण। यदि n बराबर k के लिए कथन सत्य है तो कथन n बराबर k plus एक के लिए भी सत्य है, अर्थात p k की सत्यता p k plus एक की सत्यता को इंगित करती है, जहाँ k धन पूर्णांक है। तब गणितीय आगमन के सिद्धांत के द्वारा कथन P n सत्य है, जहाँ सभी n कैपिटल N के अवयव हैं।
Hey guys welcome back to YouTube channel I am Om Prakash Saini और आज हम जो अनाउंस करने जा रहे हैं वो हमारा व्हाट्सअप नंबर है, जिसके माध्यम से हम आप तक विभिन्न प्रकार के आपकी आवश्यकता के अनुसार नोट्स उपलब्ध करवाएंगे। आपको अपना सब्जेक्ट और क्लास लिखकर हमें व्हाट्सअप करना है। आपको तुरंत आपके सब्जेक्ट के और आपकी क्लास के पूरे नोट्स जो भी अवेलेबल होंगे वो सेंड कर दिए जाएंगे। हमारे जो व्हाट्सअप नंबर रहेंगे वो हैं छियासी छियानवे साठ पिचासी इकतालीस। आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। आप इस पर कॉल ना करें, कॉल रिसीव नहीं कर पाएंगे क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं वो कंटिन्यूसली इस पर कॉल करते हैं। Thank you so much.